हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ साजीदा और मेरे चैनल का नाम है कुकविश साजीदा दोस्तों मैं फिर से हाजर हूँ एक बहुत ही हल्दी सी रेसिपी लेकर ये इतनी हल्दी है कि अगर आप एक बार बना लोगे ना तो बार बार बना कर खाना पसंद करोगे यदि आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और शेयर करना ना बूले दोस्तों आपका सब्सक्राइब करने पर आपको कोई चार्ज नहीं लगता कुछ पे नहीं करना पड़ता है बस ये होता ये है कि मैं एक वीडियो जो अपलोड करती हूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक का पहुँच जाता है तो चले स्टार्ट करते हैं आज की स्पेशल वीडियो तो यहाँ पे मैंने पैन को गरम होने के लिए रख दिया है पैन हमारा जैसे ही गरम हो जाए इसमें हमें एड करना है एक कप पानी और पानी को हमें बॉइल करना है थोड़ा सी हमें बॉइल करना है जादा नहीं करना है और टेंपरेचर मैं आपको बता दूँगी कि हमें कितना बॉइल करना है लेकिन कुछ सेकंड के लिए हम इसको बॉइल करने के लिए रख देते हैं तो यहाँ पर हमें इस तरह का कुछ हमाच चाहिए तो आप देख सकते हो इस तरह का होना चाहिए क्यूंकि हमें निकालने में अंडे को थोड़ा सानी रहेगी तो यहां पे देखिए हमारा जो पानी था वो अच्छे से गरम हो गया है यह देखिए इस तरह से छोड़े चोड़े बबल्स आने चाहिए और जादा बड़े बड़े बबल्स आएंगे तो हमारा पानी जो है बुखत ही जादा गरम हो गया लेकिन अभी छोटे बबल्स आ रहे हैं हमारा पानी पॉफेक्ली बॉइल हो गया है तब इस स्टेच पे हमने एक अंडे को तोड़के इसमें डाल दिया है तो आप इसमें हम करना है फ्लेवर के लिए नमक एड का लीजिए और इसको बिना कोई और चीज मिक्स की इसको थोड़ा सी हमें पकने देंगे और यह काम हम स्लोली कर रहे हैं स्लो फ्लेम पे और इसको थोड़ा सी हम सिमेटने की कोशिश कर रहे हैं देख सकते हो आप क्योंकि यह फैल गया बहुत ही healthy virgin है दोस्तों अंडे का ये और बनाने का भी बहुत ही अलग और बहुत ही बहुत ही बहतरीन सा तरीका है आई होब कि आपको ये तरीका भी पसंद आया होगा तो देखिए इसलो ली मैंने इसको एक मिट के लिए पका लिया है अब इसको निकाल लेंगे इसको जादा टाइम नहीं लगता है सुबा सवेरे आप जब भी खाना चाहे तो ये खा सकते हो बना के तो अब इसको एक प्ले आप चाहो तो भुने हुए जीरे का पाउडर भी एड कर सकते हो लेकिन मुझे ब्लैक पेपर पाउडर बहुत पसंद है इसके लिए में स्रिफ वही एड कर रही हूं खाने में ये बहुत ही यम्मी डिलेशिस है दोस्तों और दिखने में लुक इसका कितना यमी है और मैं तो इसको ट्राइक किये भी ना रहनी पारी है तो मैं तो जरूर ट्राइक करूंगी